नमस्कार दोस्तों, सीटेट गुरु RADHESHYAM पांडे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज बहुत सारे बच्चों का फ़ोन आया कि सर समझ में नहीं आ रहा है हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत या अन्य कोई विषय, मैथ, पर्यावरण, ये लोग तो हम कुछ समझ पाते हैं, लेकिन सीडीपी जो होता है तीस नंबर का, सीडीपी तीस नंबर का, उसमें समझ में नहीं आ रहा है कि क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े। मार्केट में बहुत सारा गेस पेपर बिक रहा है तो उसमें समझ नहीं पा रहा है कि क्या हम लोग पढ़े क्या नहीं पढ़े। इसी को लेकर हम आज वीडियो बना रहे हैं कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो देखिए, सीडीपी में मुख्यतः चार मनोवैज्ञानिक को पढ़ना है। सीडीपी में चार मनोवैज्ञानिक को मुख्य रूप से पढ़ना है, जीन पियाजे महोदय को, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग और गार्डनर। अब देखिए तीस नंबर में कितना कितना नंबर का इन लोगों का आता है क्वेश्चन। पियाजे से दो से तीन प्रश्न रहता है। तीस नंबर में पियाजे से दो से तीन प्रश्न रहता है, तीन नंबर, अधिकतम तीन नंबर का। वाइगोत्स्की से एक से दो प्रश्न रहता है, दो नंबर का। कोहलबर्ग से एक प्रश्न रहता है, एक नंबर का। गार्डनर जो बुद्धि के सिद्धांत दिए थे उनसे एक प्रश्न रहता है, एक नंबर का। कुल अधिकतम सात या छः, छः से सात नंबर का क्वेश्चन आपको मनोवैज्ञानिक से पढ़ने को मिलेगा। तो अब प्रूफ अगर लेना चाहते हैं तो देखिए हम दिखा रहे हैं ये क्वेश्चन, देखिए देखिए बीस बारह दो हज़ार इक्कीस को हुआ था, उसी का सेट है क्वेश्चन। तो देखिए इसमें किनका किनका पूछा है। देखिए कोहलबर्ग से पूछा है, ये क्वेश्चन जो है लॉरेंस कोहलबर्ग से है, दो नंबर क्वेश्चन। देखिए ध्यान से पढ़िएगा। देखिए लो लॉरेंस कोहलबर्ग से, कोहलबर्ग से एक आया, कोहलबर्ग से देखिए कोहलबर्ग से एक एक क्वेश्चन आता है। देखिए ये गार्डनर का है, एक दस नंबर देखिएगा। देखिए ये दस नंबर क्वेश्चन है जो गार्डनर का है, बुद्धि सिद्धांत दिए थे दोनों किस पढ़िएगा तो आ जाएगा, हम इसको कराएंगे तो। ये गार्डनर से है, देखिए एक गार्डनर से है। देखिए यहाँ बोले थे ना वाइगोत्स्की से, देखिए यहाँ वाइगोत्स्की से एक है। कौन सा कथन ले वाइगोत्स्की के मूल सिद्धांत को सही मायने में दर्शाता है। देखिए वाइगोत्स्की से एक है। देखिए ये पियाजे से है, पियाजे से एक।
देखिए वाइगोत्स्की से बोले थे ना, एक से दो क्वेश्चन आता है। देखिए वाइगोत्स्की से बीस नंबर क्वेश्चन भी वाइगोत्स्की से संबंधित समीपस्थ विकास के क्षेत्र। वाइगोत्स्की से टोटल दो हो गया। देखिए यहाँ पियाजे पियाजे महोदय से देखिए यहाँ एक क्वेश्चन और दिया है, तो एक उधर दिया था, एक दिया है उनतीस नंबर पर, दो हो गया पियाजे से। देखिए यहाँ ये पियाजे महोदय से एक और क्वेश्चन है, तीस नंबर लास्ट क्वेश्चन भी पियाजे के संज्ञानात्मक विकास है। तो टोटल इसमें हम जो बोले थे तो आप लोग देख लीजिए, पियाजे से तीन क्वेश्चन, वाइगोत्स्की से इसमें दो क्वेश्चन है इस सेट में, कोहलबर से एक, गार्डनर से एक, टोटल सात क्वेश्चन है। तो चलिए हम सोच रहे हैं कि इन लोगों को करा दें, तो अब हम पियाजे के बारे में पहले कराएंगे, इससे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है। पहले पियाजे के बारे में कराएंगे, इसके बाद वाइगोत्स्की महोदय कराएंगे, इसके बाद गार्डनर कोहलबर का करा देंगे। तो चलिए पियाजे को लेकर हम शुरू करते हैं। तो चलिए हम पियाजे महोदय को पढ़ते हैं। जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के प्रमुख मनोवैज्ञानिक थे। देखिए वे स्विट्जरलैंड के थे, यही ध्यान रखना है। तो सीटेट में नहीं पूछता है, लेकिन आपको जानकारी रखना है। जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के प्रमुख मनोवैज्ञानिक थे। जीन पियाजे ने अपनी अवधारणा संज्ञानात्मक विकास, हाँ ये पूछता है क्वेश्चन सीटेट में कि जीन पियाजे ने कौन सी थ्योरी दी थी या क्या अवधारणा दिया था, तो संज्ञानात्मक विकास। जीन पियाजे ने अपनी अवधारणा संज्ञानात्मक विकास पर दी है। देखिए महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक है। आप बहुत बच्चे बी एड डी एल एड कर लिए हैं, लेकिन पूछिएगा कि जीन पियाजे कौन है, कहेगा सर हमको पते नहीं है। इनको जो अगर शिक्षक लाइन से जुड़ना है, शिक्षा लाइन से जुड़ना है, तो इनको याद रखना मजबूरी है सब लोग का, या जरूरी है, जो भी समझिए याद करना है जीन पियाजे महोदय को। तो जीन पियाजे ने अपनी अवधारणा संज्ञानात्मक विकास पर दी है। संज्ञान वह है जिसमें संवेदना, अब आपको मालूम है कि संज्ञानात्मक क्या है, तो देखिए संज्ञान वह है जिसमें संवेदन, प्रत्यक्षण, प्रतिमा, धारणा, समस्या समाधान, चिंतन, तर्कणा जैसी मानसिक प्रक्रियाएं सम्मिलित हैं। ये सभी को मिलाकर हम संज्ञान कह सकते हैं। आइए पढ़ते हैं।
पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के संप्रत्ययों का वर्णन निम्न प्रकार से किया है। अनुकूलन, देखिए अनुकूलन क्या होता है? वातावरण के साथ के अनुसार अपने आप को ढालना अनुकूलन कहलाता है। देखिए वातावरण के साथ अपने आप को एडजस्ट कर लेना अनुकूलन कहलाता है। बच्चों में वर्तमान के साथ सामंजन करने की क्षमता करने की जन्मजात प्रकृति होती है। बच्चों में वातावरण के साथ सामंजन करने की जन्मजात प्रकृति होती है। ये भी याद रखना है कि बच्चों में सामंजन करने की जन्मजात प्रकृति होती है। देखिए यहाँ हम कराए थे पियाजे के अनुसार अनुकूलन की दो उप प्रक्रियाएं होती हैं, आत्मसातकरण और समावेशन। अगर इसको समझना है तो अभी हम पिछला वीडियो में हमारा समझ लीजिए, इसमें भी बता देते हैं, उसमें एकदम क्लियर किए हैं समावेशन, आत्मसातकरण और समायोजन। स्पेशल ये टॉपिक पर बनाया है क्योंकि इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चन जरूर रहेगा। चलिए देखिए आत्मसातकरण और समावेशन एक ही चीज है। अब देखिए समायोजन, आत्मसातकरण या समावेशन, पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ना आत्मसातकरण कहलाता है। देखिए पूर्व ज्ञान जो पहले से आपका ज्ञान है उसमें नया ज्ञान को जोड़ लीजिएगा तो आत्मसातकरण या समावेशन कहलाएगा। दूसरे शब्दों में जब हम नए ज्ञान का अर्जन करते हैं उसे आत्मसातकरण कहते हैं। आत्मसातकरण में बालक समस्या समाधान के लिए पूर्व सीखी गई मानसिक प्रक्रियाओं का सहारा लेता है। चलिए आत्मसातकरण समावेशन पूरा समझना है तो हमारा पिछला वीडियो देखिए, उस पर टॉपिक किए हुए हैं। यहाँ देखिए समावेशन ना समायोजन, देखिए यहाँ समायोजन है दूसरा टॉपिक। समायोजन क्या होता है? देखिए जब बच्चा अपने पुराने स्कीमा में परिवर्तन करना शुरू कर देता है तो वह समायोजन की अवस्था में होता है। इसमें पुराना जो स्कीमा है उसको परिवर्तित करता है, उसको मॉडिफाई करता है, तब नया ज्ञान जोड़ता है। और जो समावेशन था उसमें बिना परिवर्तित किए ही नया ज्ञान जोड़ लेता था। यही अंतर को समझना है। देखिए सीटेट में केवल यही दो चीज पूछता है। इसके बाद ये जो है स्कीमा साम्यकरण ज्ञान के लिए पढ़ना जरूरी है। सीटेट में कोई ज़्यादा इससे नहीं आता है। अब चलिए अब इनके संज्ञानात्मक विकास की देखिए अब यहाँ से क्वेश्चन उठता है। देखिए संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं, चलिए देखिए, पढ़ते हैं संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएँ। जब वातावरण के प्रभाव से हम हमारे संज्ञान या दिमाग का विकास होना शुरू हो जाता है, उसे संज्ञानात्मक विकास कहते हैं। पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास को चार भागों में बांटा है। चार भागों में बांटा है पियाजे महोदय ने। पहला है संवेदी प्रेरक अवस्था, ज़ीरो से दो वर्ष। संवेदी प्रेरक अवस्था ज़ीरो से दो वर्ष। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था मूर्त है सात से ग्यारह वर्ष। औपचारिक या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था यह है ग्यारह से पंद्रह वर्ष। तो ये संवेदी प्रेरक अवस्था को पढ़ते हैं। संवेदिक प्रेरक अवस्था ज़ीरो से दो वर्ष का होता है। इस अवस्था की आयु ज़ीरो से दो वर्ष तक है। इसमें बच्चा अपने कान, आँख, नाक से निरीक्षण करके सीखता रहता है। देखिए, इसमें क्या करता है कि अपने ज्ञानेंद्रिय जो आँख, कान, नाक, इससे निरीक्षण करता है और सीखता रहता है। दो वर्ष से छोटा बच्चा वह अपने संवेदी प्रेरक उपकरणों से सीखता रहता है। इस अवस्था में बच्चों में, इस अवस्था में बच्चों में वस्तु स्थायित्व उत्पन्न होता है। यही देखिए इसका मेन गुण है। सीटेट में ज़्यादातर वस्तु स्थायित्व का गुण किस अवस्था में आता है? संवेदी प्रेरक अवस्था। यही याद रखना है। देखिए वस्तु स्थायित्व को अलग से हम समझा दिए हैं। देखिए वस्तु स्थायित्व देखिए क्या है। जब कोई बच्चा छिपी हुई वस्तु को निकालने में सक्षम हो जाता है तो वह वस्तु स्थायित्व, जैसे उसको कुछ चीज़ दिखाइएगा तो देख लेगा और उसको छिपा दीजिएगा तो जाकर वहाँ से निकाल लेगा। यही वस्तु स्थायित्व का गुण आ जाता है दो वर्ष तक बच्चों का, यही वस्तु स्थायित्व होता है। उदाहरण, यदि आप खिलौने को कपड़े के नीचे छुपा देते हैं तो बच्चे को ये पता होता है कि कपड़े के नीचे खिलौना है और वह उस कपड़े को हटाकर उसे ढूंढ लेता है। देखिए इसमें क्या क्या विशेषता होता है संवेदी प्रेरक अवस्था में। इस इस अवस्था में बच्चा अपने संवेदी प्रेरकों से महसूस करना सीखता है।
बच्चों में वस्तु स्थायित्व, यही देखिए स्टार दिए हैं, इंपॉर्टेंट गुण है। बच्चों में वस्तु स्थायित्व उत्पन्न होता है। इस अवस्था में बच्चा वस्तुओं की पहचान करना सीख लेता है। इस अवस्था में बच्चा वस्तुओं का पहचान करना सीख लेता है, किसी चीज को पकड़ना सीख लेता है। बच्चा किसी वस्तु को मुंह में डालकर उसका अध्ययन करना, देखिएगा दो वर्ष से छोटा जो बच्चा होता है कोई चीज को मुंह में ही डालता है, मुंह में डालकर वो अध्ययन करना सीखता है उसे कि क्या है ये। इस अवस्था में बच्चा हंसने रोने की प्रगति विकसित कर लेता है। इस अवस्था में बच्चा हंसने रोने लगता है। चलिए ये हो गया संवेदी प्रेरक अवस्था। अब चलिए पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। देखिए पूर्व संक्रियात्मक अवस्था या प्राक संक्रियात्मक अवस्था, इसकी अवधि होती है दो से सात वर्ष। पियाजे के अनुसार प्राक सम, देखिए यहाँ दो पूर्व संक्रियात्मक दो भागों में बांटा गया है, लेकिन हम लोग को दो भाग नहीं पढ़ना है। हम लोग को पूर्व संक्रियात्मक सीटेट में केवल पूर्व संक्रियात्मक से अन्य एग्जाम में ये पूछता है दो पार्ट। चलिए पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इसमें दो पार्ट है। प्राक संप्रत्यात्मक अवधि, इस अवस्था में बालक वस्तुओं, शब्दों, प्रतिमाओं आदि के विषय में अपना मानसिक चिंतन विकसित करने लगता है। पियाजे के संकेत और चिन्हों को प्राक संक्रियात्मक अवस्था का महत्वपूर्ण साधन माना है। देखिए पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में केवल आपको अवधि याद रखना है, दो से सात वर्ष, और क्या क्या गुण आ जाता है देखिए इसको याद रखना है। तो देखिए क्या आता है इसमें, जीववाद। देखिए इसमें पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में जीववाद आ जाता है। जब बच्चे अपने चारों तरफ की चीजों को सजीव मानता है, जब बच्चे अपने चारों तरफ के जो चीज दिखाई देगा उसको सबको सजीव मानेगा, जो वह जीववाद की अवस्था में होता है। इस अवस्था में बच्चा निर्जीव वस्तुओं को सजीव मानता है। आप लोग देखे होइएगा कि बच्चा कोई छोटा बच्चा रहता है दो से सात वर्ष के बीच में, तो गिर जाता है कहीं पर, कहीं किसी चीज़ से चोट लग जाता है। हम लोग क्या करते हैं कि मारिए मारिए इसको, तो वो चुप हो जाता है, यानी कि उसको लगता है कि ये भी सजीव है। यही गुण जीववाद का होता है। और दो से सात वर्ष पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में आ जाता है। देखिए अहम केंद्रीयता, इसका दूसरा गुण है अहम केंद्रीयता। देखिए अहम केंद्रीय दूसरा गुण आता है जब बच्चा यह मानना शुरू कर देता है कि जो मैं सोच रहा हूँ, अहम केंद्रीयता में क्या होता है कि जो बच्चा को लगता है कि जो मैं सोच रहा हूँ, कर रहा हूँ, सब ठीक है, तो वह अहम केंद्रीयता की अवस्था में है। इसमें बच्चा अपने ही विचारों को सही मानता है। इस अवस्था में बच्चा अपने प्रत्यय की तुलना नहीं कर सकता। वास्तविकता से उसको अलग, उसको लगता है कि जो मैं कर रहा हूँ वो सब ठीक है। देखिए, अहम केंद्रीयता में क्या होता है कि बच्चा को लगता है कि जो हम कर रहे हैं वो सब ठीक है, जो दूसरा के विचार को नहीं समझता, अपने आप को समझता है कि जो हम कहेंगे, जो हमारा विचार है वही सबको अच्छा लगना चाहिए, चाहे सबको मानना चाहिए, इसको हम केंद्रीयता कहते हैं। देखिए, इसका मेन पढ़ लीजिए क्या क्या विशेषता है इसका। देखिए, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की विशेषता है प्रत्या प्रत्यात्मक चिंतन। चार वर्ष की आयु में बच्चों में प्रतीकात्मक प्रतीकात्मक चिंतन, देखिए प्रतीकात्मक देखो आ गया, प्रतीकात्मक क्या होता है? प्रतीकात्मक का अर्थ है कि जैसे वो चीज़ नहीं रहेगा लेकिन उसको वो मान लेगा। जैसे छोटे बच्चों को देखिएगा चार साल से तीन साल पाँच साल के, कि कहता है कि हम घोड़ा पर बैठेंगे, लकड़ी ले लेगा, इसी तरह चलाएगा, मेरा घोड़ा है, तो कहेगा कि मेरा तितली है कोई लेकर वस्तु, तो ये प्रतीकात्मक चीज़ों का प्रयोग करेगा। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में प्रतीकात्मक चिन्हों का प्रयोग करेगा। तो देखिए, कोई ये याद करना है, प्रतीकात्मक और पूर्व धारणात्मक चिंतन विकसित होने लगता है। प्रतीकात्मक इसमें याद रखना है, मेन है प्रतीकात्मक, पूर्व संक्रियात्मक का मेन गुण सीटेट में प्रतीकात्मक पूछता है। चिंतन में यथार्थता, देखिए चिंतन में यथार्थता आ जाता है। अपलटावी यह भी पूछता है, यह भी मेन है, अपलटावी का गुण। देखिए अपलटावी में क्या होता है, इस अवस्था में बच्चा वस्तुओं संख्याओं को उलटना पलटना नहीं सीखता है। अपलटावी में उलटना पलटना नहीं सीखता है, इसको हम अपलटावी कहते हैं। इस प्रकार हमारा यह भी जीन पियाजे का दो पार्ट कंप्लीट हुआ। एक देखिए, एक संवेदी प्रेरक अवस्था और पूर्व संक्रियात्मक, दो कंप्लीट करा दिए। नेक्स्ट वीडियो में हम मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था को कराएंगे। धन्यवाद, आप लोग इसी तरह पढ़ते रहिए।